नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वगते दोसों आपको दुनिया शे उठाना चाहता है इस नाम का इंशान ज्या दोसों आप इन पर इतना भरुशा कर रहे हैं इतना यकीन कर रहे हैं लेकिन दोसों आपको इस बात की कानो कान खबर नहीं है कि इनके मन में शबी को बिता दें कि अब शमय आ गया है जब आपको शत्र को हुजाना है कि दोसों एशाद दुश्मन है जो कि आपकी जुनकाल में आपको कहीं के नहीं चुड़ेंगे जिए दोसों पर बगवान श्रीकिष ने भी यह बात कहिए कि कभी भी अपने शत्रू पर दोबारा भ दलता तो दोसों श्रम में रहते हो जाए शावधान क्योंकि इस दुश्मन ने आपको पिछले कई श्रमयों से तंग करके रखा है आपने देखा है कि पिछले श्रमय में आपने कितनी मेहनत किया है कितनी शारी शमश्याओं का आपने शामना किया है और अपने जुनकाल मे इतनी खुशियां हासिल की है लेकिन दोसों अगर आप इन से अपनी खुशियों को नहीं बचा पाएंगे तो दोसों यह आपकी शब से बड़ी बेवकूपी होगी जी दोसों हम आप शुबी को बता दें कि शुमे रहते इस इंसान से आप अपने आपको बचा ले या फिर अ जोनकाल से इस इंसान को निकाल को दोसों दोनों में ही आपकी ही बलाई है अ कि जोनकाल की आपके घर परियवार की भलाई है сказала की कब तक आप automat में इतने शार्य आप चाहते हैं कि सभी के शाथ मिल जुल कर रहें लेकिन दोस्तों कुछ रोग एश्य होते हैं जो आपके कारियों से जलती हैं जो आपके वैवार से जलती हैं आपके चाल चिलन से जलती हैं और आप चाहकर भी उनके शाथ रहने पाते हैं क्यों दोस्तों उनके अंदर आपक सुरू से लेकर अंदर तक जरूर देखेगा कि वीडियो में हम आप शुभी को पश्रभी महत्मुन जान करेंगे कि केश्य आप इश्वेक्ति को अपने जुनकाल से निकाल सकते हैं कि आखिर या वेक्ति कौन है आखिर क्यों एशा कर रहा है या क्या चाहता है जे दोस्तों दुश्मन दोबारा आप शुभी की जुनकाल पर नाए इनके लिए आपको बहुत ही खाश मंतर बताएंगे और अपने जुनकाल को इश्वेक्ति से केसे बचा सकते हैं दोस्तों सभी जानकारियां बहुत ही गहरी तरिकेशे ग्रह गोचर के नुशार बनाए गए हैं तो दोसों भगवान भुलिनाथ का शमय श्रुबात आप श्रील को प्राप्त होगा तो यहीं दोस्तों बात करते हैं मैं भुलिनाथ के एक बहुत ऊच्छे ऑश्य ज्यान धिया अपने भक्तों-शिया बात कहते हैं कि शिकायत बंद करो अपनी तरब देखो और जहां जहां त पेदा होता है को खोजो गौण शेनी वीतर ही उसके कारण मिलेंगे उन कारणों को छोड़ दो ञार्णाआ से दुख पेदा होता है उन प्रवियोजन क्या है जिन से श्रुपज़ जहर के फर लगते हो उन वीजो को तुम क्यों में बहते हो उद्वात्य Sya कर रहे हैं जो व्यक्ति आपको लगता है कि यह आपके शत्रू है यह अच्छा होई निशक्ता फिर भी दोस्तों आप उनसे बात क्यों करते हैं आज यह अपने उनकाल से निकालते हैं क्योंकि आगे चल कर भी आपको धोखाई देंगे जिया दोस्तों तो दोस्तों बगवान बोलेनात का याद ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिखते हैं जै बोलेनात दोस्तों भगवान बोलेनात का शिमाश्रबाद आप शिभी को प्राप्त होगा जी दोस्तों तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं कि आखिर या कौन व्यक्ति है जो आपको इस दुनिया से उठाना चाहता है कि दोस्तों चोर को खाशी और शंत को दाशी मुशिवत में डाल देती है प्यार देने शे बेटा बिगड़े भेत देने शे नारी लोब देने शे नोकर बिगड़े धोका देने शे यारी जी दोस्तों गुन मिले तो गुरु बनाओ चित मिले तो चेला मन मिले तो मित्र बनाओ वरना रहो अकेला जी दोस्तों सबसे पहले दोस्तों आपको बिता दें कि आप अपने जुनकाल में बहुत ही शपल इंसान बनने की सोच रखते हैं जो भी आपके मन में आते हैं दोस्तों आप कभी भी उन्हें मन में दबा कर नहीं रखते हैं आप अपने परिवार के शाथ बातों को तो शेयर करते हैं जो के दोसों इनके शाती शात लोगी आपके शगत्स मंदी हैं जो भी आपके दिल के करीब हैं आप भी कुनशेंशे अम फीए Спास्ति आने वाइं रिख्श के जुंकाल में कालम।ंबारे में डिर्श को बता देते हैं तो देन सब्सक्राइब कुछ भी को बता दे कि यह आपकी गलती है और इन्हीं के एकारम दोसओं आप सब्सक्राइब कर ना सबाएं वहत्ता है शब्सकी आपके पहले की mixer इन्सान है फिर दोस्सों देरे-देरे आपके इशाथ रह कर अंका देखने के नजरिया बदल जाता है और दोस्वों वे आपसे ही जलनशिल के भावनों से पहुत कुछ करने का प्रयाश करते हैं और दोस्वों आप इन बातों को शमय शमय पर नजरनदाज करते आ रहे हैं दोस्वों याद किजे कि पिचले शमय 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 कारे म करते हैं और दोस्व broken के आगे हार बैठते हैं कि दोस्तों भगवान श्री किष्ण कहते हैं कि किशी भी इंसान को एक बार माप करकर अच्छा इंसान बन जाओ लेकिन दोस्तों दोबारा उन पर विश्वास करना जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी कि दोस्तों जो इंसान जे साथ था वह वेशा ही रहेगा आप उन पर बिल्कुल ही यकिना करें तो दोस्तों आपको अपने जोनकाल में इन बातों का याद रखना है कि जो भी इंसान आपको जे उनमें कभी भी धोखा दिये हैं कभी भी आपको चछल किये तो दोस्तों उस इंसान की आपको एक बाट रहकर आपके उपर चछल करते हैं आपके जूटकर करते हैं जिसे आपको चती आपको नुक्शान होते हैं तो आपको इन अभातों का ध्यान रखना गलतियों को बिल्कुल ने करना है लखने दोस्टों आपके लिए आपके जुनकार में एक और यशी बात जो की आपके ही शटिक है कि दोस्तों कोई भी नहीं बातों का ध्यान लगना है जब भी इनसान अपने दुख लेकर आपके पास आ जाते हैं तो दोस्तों ने ना करने की हिम्मत आपके अंदर नहीं होती है लेकि दोस्तों आप उनके पीछे की बात को जान भी नहीं करते हैं दोस्तों कि आपको दोखा देने के चकर में रहते हैं और फिर दोस्तों सब उनको आप पेशे देते हैं तो दोस्तों फिर कई दुनों के बाद आप देखते हैं कि दोस्तों आप उनकी नजरों बहुत ही अच्छा है다 ऊक्तरफ बहुत ही बु Um जहां पेशे हमारी जीवन की और पेशाय पूरी करती है वहीं दोसरी और अगर हम किसी को पेशे सी देते हैं तो दोस्तों हम चाहीब कितना भी अच्छा कारी क्यों न करें हो हम उनकी नजरों में बुरे बन जाते हैं वह हमसे नजरे चुराने लगते हैं जितना आप पहले बात करते थे दोस्तों पीछे आप बात करना कम कर देते हैं तो दोस्तों एशे जीवन की हालात हो जाती है तो दोस्तों आप इन बातों का अदर रखे है जहां तक होशगे आप शमय उन्हें दिर्शक्ति हैं यह लिए बहुत ही अच्छे होगी पेशे को लेंदेन में आप बिल्कुल ही ना पड़े तो दोसों इन बातों को अपने जुनकाल में ध्यान रखें कि दोसों एसे ही गलतियां होती है जो कि आपके जुनकाल में आप क बहुत परकर की जो इनके उपर होशक्ती हुए जबीकश्फार आपके लिए पृपर यह करने लगते हैं थो दोस्तों आपको अपनी जुणकाल में इन बातों के ध्यान रखना है तो आई दूस्तिकी बाद करते हैं कि केशिया आप इनको अपने जुनकाल से निकाल सकते है तो दोसूं सबसे बल आपको बता दें कि आपके जुनकाल में जो मस्याई है जो भी कठनाईyuं आपको मेली है दोसूंices, भ». से उप्राप करते हैं कि स्वटर्व को अपने जुनकाल टीपयों को और कौण शी मंत्रों कअ चाहिए। दोसों सबसे पहले पहुत ही आश मंत्र है दोसों संकटों के निदान करने वाले शत्रों से बचाने वाले संकट मोचन जय हनुमान जय दोस्तों आपको नित्ति दिन आपको भगवान हरुमान जी का इन मंत्रों का जाब करना है संकट मोचन जय हनुमान शंकत मोचन जय हनुमान किरपा करो हे महावली हनुमान जी दोस्टों यही मंतर है जो कि आप शबी के जुनकाल में शबी शत्रों से आपको मुक्ति दिलाएगा जब आपके मन में ऐसाख ख्याल आने लगी कि आपके उपर शंकत आने वाला है तो दोस्टों आपको इस मंतरों का जाब करना है 2 2 आपके खाने के आधवी को बता दी कि इस दुसमान से छुटकार आप आने के लिए दोस्टों आपको शुन से शरंडेभ के शरुणों कम होते हैं और चीमनकाल से शत्रु हंट जाते हैं जा धोस्वों बहुत कि लायक करें दयîne करें शतरू आपको पर होगी तो दोसमों उमe recher आज के Kaiser वीडियो को लाइक करें और चैम्पाईb कर लें दैन्यवाद